वैसे तो पोटुलाका के पौधे में गर्मियों के सीज़न में फ्लावरिंग आती है, लेकिन आपको विंटर के सीज़न में या डोमिनेंसी पीरियड में चल जाता है। नमी एवं धुंध के कारण इसमें फ्लावरिंग पूरी तरह से बंद हो जाती है। तो इस पौधे को कैसे सेफ रखना है विंटर के सीज़न में कि मेरा नेक्स्ट सीज़न आते आते इस पौधे में सैकड़ों की संख्या में फूल खिलेंगे। देखिए मेरे प्लांट्स कितने हेल्दी एवं अच्छे से ग्रो इस विंटर के सीज़न में है। उसका छोटा छोटा केयर टिप्स है, मैं आप लोगों को भी शेयर कर रहा हूँ।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मैं arvind kushwaha आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों, पोटुलाका के पौधे को आप विंटर के सीजन में इसमें पूरी तरह से फ्लावरिंग बंद हो जाती है, तो इसका आपको कैसे केयर टिप्स करना है कि गर्मी के सीजन आते आते इसमें प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में फूल खिलेंगे, उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में शेयर करके बताऊंगा। में बहुत गजब टाइप का फ्लावरिंग होता है पौधे में। अभी आप सिर्फ दो काम करिए, आपके पोटुलाका के पौधे में गर्मी आते आते इसमें सैकड़ों की संख्या में फूल खिलेंगे, क्योंकि पोटुलाका के पौधे अभी डोमिनेसिक पीरियड में चले जाते हैं और इसमें पूरी तरह से फ्लावरिंग बंद हो जाती है। देखिए इसमें पूरी तरह से फ्लावरिंग अभी बंद है, लेकिन प्लांट्स मेरे कितने हरे भरे हैं। इसका मैं आज आपको केयर टिप्स बताऊंगा कि पोटुलाका के पौधे में आपको क्या-क्या काम करना है जिसमें गर्मी आते आते इसमें सैकड़ों की संख्या में फूल खिलेंगे और ये फूल देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं और गुच्छे गुच्छे में छोटे से प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में फूल खिलते हैं।
अगर मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें। पोटुलाका के पौधे को आप सेफ रखने के लिए एवं नेक्स्ट सीजन के लिए इसे कैसे तैयार करना है कि गर्मी आते आते मेरे प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में छोटे से प्लांट्स में फूल खिले, उसके लिए आपको छोटी-छोटी केयर टिप्स अपने प्लांट्स में करना है, प्लांट्स को देखभाल करना है। तो गर्मी के सीजन आते आते इसमें सैकड़ों की संख्या में फूल खिलेंगे। आप इस पौधे को प्रॉपर सनलाइट में छः से सात घंटा रखिए एवं जब इसकी मिट्टी सूख जाए तो आप इस प्लांट्स को पानी दीजिए। उसके बाद इसकी जितनी सूखी हुई पत्ती है एवं कलियां खिल के मुरझा गई है, उन सबको आप कटर के सहायता से कटिंग करके सारे पत्ती को जो पीली हो गई है एवं ख़राब हो गई है, आपके जितने भी प्लांट्स हैं सब प्लांट्स में आप कटर की सहायता से कटिंग करके आप उसे अलग कर दें। अलग नहीं करिएगा तो आपके प्लांट्स के न्यूट्रिशन ले लेंगे और आपके प्लांट्स को ग्रोथ होने नहीं देंगे और यह प्लांट्स को ख़राब कर देंगे।
इसलिए
जो सूख गई है पत्ती एवं बेकार हो गई टहनी को आप काट के हटा दें, आपके प्लांट्स हेल्दी एवं ग्रो रहेंगे। उसके बाद गमले की मिट्टी को आप गुड़ाई करते रहिए हर एक पंद्रह दिन के अंतराल में। इससे आपको ये फ़ायदा हो कि मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ी रहेगी और प्लांट्स में ऑक्सीजन का संचार अच्छी तरह से और प्लांट्स एयर को अच्छी तरह से और जो कठोर मिट्टी में प्लांट्स का ग्रोथ रुक जाता है, इसलिए आप महीने में दो बार गमले की मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करें। उसके बाद हमने देखिए कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। हमारे पौधे को ग्रोथ को बढ़ाता है, कलियाँ लाने में मदद करता है, फूल के आकार आकार को बड़ा बड़ा करता है। इसलिए हमने डीएपी फर्टिलाइज़र का मात्रा आपको आठ से दस दाना हर एक प्लांट्स में दे देना है, क्योंकि इस समय डोमिनेसी पीरियड्स में प्लांट्स आपके ख़राब होने लगते हैं और फ्लावरिंग पूरी तरह से बंद हो जाती है। इसलिए आप कटिंग करके एवं पौधे मिट्टी की गुड़ाई करके आप आठ से दस दाना जितने भी प्लांट्स हैं सब में आप डीएपी फर्टिलाइज़र का डाल के आप प्रॉपर सनलाइट्स में छोड़ दीजिए और सेम डे में आपको वाटरिंग नहीं करना। वाटरिंग आप दूसरे दिन में करिए, आपके प्लांट्स हेल्दी एवं ग्रोथ रहेंगे और प्लांट्स का ग्रोथ अच्छी तरह से होगा। इसलिए मैं आपको सिर्फ दो काम करने अभी बोल रहा हूँ। आप पौधे की जो भी मित्र एवं खराब पत्ती एवं टहनियाँ हैं सबको कटिंग के द्वारा हटा दें। उसके बाद आप मिट्टी की गुड़ाई करके डीएपी फर्टिलाइज़र का आठ से दस दाना अपने प्लांट्स में डालिए। उसके बाद प्लांट्स देखिए कितने आपके हेल्दी हरे भरे नज़र आएँगे। और इसी तरह से आप अपने प्लांट्स का केयर करके आप गर्मी के सीज़न के लिए इस प्लांट्स को सेफ रख सकते हैं और इसमें सैकड़ों की संख्या में फूल पा सकते हैं। इस पौधे को प्रॉपर सनलाइट्स में रखिए। जब इसकी मिट्टी पूरी तरह से सूख जाए तब आपको इसमें पानी देना है। ओवर वाटरिंग नहीं करना है, नहीं तो आपके प्लांट्स ख़राब हो जाएँगे। इसलिए आप जब इसकी मिट्टी पूरी तरह सूख जाए तब आप प्लांट्स को जाड़े के मौसम में धुंध एवं नमी के कारण पौधे का ग्रोथ रुक जाता है और डोमिनेंसी पीरियड में चल जाता है, इसमें पूरी तरह से फ्लावरिंग बंद हो जाती है। इसलिए आप इस पौधे को कटिंग करके मिट्टी की गुड़ाई करके प्रॉपर सनलाइट्स में रखिए और उसके बाद जब इसकी मिट्टी सूख जाए तब आप इस प्लांट्स को पानी दीजिए। उसके बाद देखिए पौधे कितने अच्छी तरह से हमने केयर करके रखा है। मेरा पौधा एकदम हरा भरा साफ नज़र आ रहा है। या गर्मी के सीजन आते आते इस प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में फूल खिलेंगे। तो मेरे बताए हुए केयर टिप्स को अपनाइए और अपने पोटुलाका के पौधे को विंटर के सीजन में सेफ रखिए और नेक्स्ट सीजन के लिए इसी तरह से आप अपने पौधे को तैयार करके हेल्दी एवं ग्रो करिए। तब आपके प्लांट्स में अच्छे से फूल आएँगे, कलियां आएंगी। हमने अपने प्लांट्स को इस सीज़न में डीएपी फर्टिलाइज़र डालकर मिट्टी की खुदाई करके हम प्लांट्स को सनलाइट्स में रखकर कितने अच्छे से हरे भरे रखा है। इसलिए आप भी इसी तरह अपने प्लांट्स का केयर करिए और अपने पोटुलाका को पौधे को नेक्स्ट सीजन के लिए इसी तरह से सेव करके रखें और इसमें अच्छे से प्लांट्स का ग्रोथ होगा, प्लांट्स आपके हरे भरे रहेंगे। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। और अपने पोटुलाका के पौधे में अभी आप ये काम करिए, आपके पौधे हेल्दी रहेंगे, सेफ रहेंगे और नेक्स्ट सीजन के लिए इसमें सैकड़ों की संख्या में फूल ही फूल आएँगे। बस आपको छोटे से छोटा केयर करना है अपने इस प्लांट्स में और पौधे को इसी तरह से आप देखभाल करिए एवं केयर करिए, आपके भी पौधे इतने अच्छे से हेल्दी रहेंगे और इसमें कलियाँ भी आएँगी, फूल भी आएँगे।
वैसे तो पुटु।
पोटुलाका के पौधे गर्मी के सीजन में इसमें ज़्यादा फ्लावरिंग होती है और ठंडे के मौसम में या ठंडे अवस्था में चल जाता है, क्योंकि इसमें नमी एवं धुंध के कारण इसकी पत्ती में फ्लावरिंग पूरी तरह से बंद हो जाती है। इसलिए आप इस प्लांट्स को सेफ रखिए विंटर के सीजन में और इसी तरह से केयर करिए अपने पोटुलाका के पौधे को और नेक्स्ट सीजन के लिए इसे तैयार करें और हेल्दी रखें। एवं छोटी छोटी केयर टिप्स को अपनाइए और अपने पोटुलाका के पौधे को इसी तरह से सेफ रखिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नई किसी टॉपिक के साथ, नई किसी प्लांट की जानकारी के साथ। पोटुलाका नाइम एवं रोज मास के पौधे में आप इसी तरह से केयर करिए और अपने प्लांट्स को विंटर के सीजन में इसी तरह से सेफ रखिए। Bye bye, tata.